हमारे YouTube channel motipur news में आपका स्वागत है। आज बड़ी खबर लेकर आए हुए हैं प्रधानमंत्री। पंजाब के अति संवेदनशील जोन में 20 मिनट तक फंसे रहे प्रधानमंत्री, आखिर जाने क्यों फंसे थे। बताते चले कि हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने प-, पंजाब गए थे। प्रधानमंत्री Narendra Modi काफिला बुधवार को तकरीबन 20 मिनट तक बेहद सुरक्षित एरिया में खड़ा रहा। पंजाब में firozpur जिले के अंदर मुदकी के पास नेशनल हाईवे पर जिस जगह प्रधानमंत्री रुकना पड़ा वह अति संवेदनशील जोन है। यहां से भारत पाकिस्तान का अंतर्राष्ट्रीय सीमा महज 30 किलोमीटर दूरी पर है। ये breaking news, आज बहुत ही दुखद खबर है। इस एरिया में लगातार टिफिन बम और अन्य विस्फोटक पदार्थ मिलते रहते हैं। ऐसे प्रधानमंत्री के विजिट के मद्देनजर पंजाब पुलिस के जिस तरह इंतजाम करने चाहिए था, ग्राउंड पर वह नजर नहीं है। बताते चले कि भारत पाकिस्तान इंटरनेशनल बॉर्डर के नज़दीक बसे होने के वजह से firozpur पंजाब के बेहद संवेदनशील जिला है। यहाँ प्रधानमंत्री की रैली ऐलान लगभग डेढ़ हफ्ते पहले हो गया था। जिस जलालाबाद कस्बे में 15 दिसंबर 2021 को ब्लास्ट हुआ था वह भी बी-, firozpur के नज़दीक है और एनआईए के जांच में साफ हो चुका है कि वह आतंकी हमला था। जलालाबाद ब्लास्ट के बाद एनआई द्वारा टिफिन बम सप्लाई करने के आरोप में गिरफ्तार किया गया। तो बताते चले कि ये आतंकी एरिया है, हर समय यहाँ विस्फोट होते रहता है। तो देख सकते हैं कि यह प्रधानमंत्री का काफिला फंस गया। कारण है कि यहाँ पर सही इंतजाम नहीं किया गया, प्रधानमंत्री के कड़ी सुरक्षा की व्यवस्था नहीं दी गई, यहाँ के मुख्यमंत्री के जवाबदेही है। बताते चले कि मोदी आखिर में ऐसा रूट क्यों तय किए, तो मोदी रूट नहीं तय किए, वो मौसम खराब होने के कारण हेलीकॉप्टर से नहीं जा सके, जिसके कारण पंजाब पुलिस के सुझाव से रूट बनाया गया। भटिंडा airport पर उतरने के बाद प्रधानमंत्री को पहले हेलीकॉप्टर से firozpur पहुंचना था। चूँकि बुधवार को सुबह मौसम खराब होने के कारण हेलीकॉप्टर उड़ान नहीं भर सकता था, इसे में प्रधानमंत्री सुरक्षा के जिम्मा संभालने वाले एसपीजी बाय रोड फिरोज पहुंचने का रूट पंजाब पुलिस ने सुझाया। पंजाब पुलिस ने इस रूट को सुरक्षित बताया, मगर इसे कड़ी चूक हो गई।